आज हम इंपॉर्टेंट प्रीवियस ईयर में आए नृत्य से संबंधित प्रश्नों को पढ़ेंगे। आज का पहला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य मंदिरों को समर्पित है और पहले सादिर के नाम से जाना जाना था? ऑप्शन है कथकली, कथक, भरतनाट्यम, मणिपुरी। सही उत्तर भरतनाट्यम है। उत्तर को और डिटेल में देखते हैं। दक्षिणी भारत में तमिलनाडु का भरतनाट्यम मंदिरों को समर्पित नर्तकियों की कला से विकसित हुआ और इसे पहले सादिर या दासी अट्टम के नाम से जाना जाता था। इसमें तेलुगु, तमिल और संस्कृत के गीतों का समृद्ध भंडार है। भरतनाट्यम का संगीत दक्षिणी भारत की कर्नाटक प्रणाली से संबंधित है। एक नृत्य गायन के साथ आने वाले संगीतकारों में कम से कम एक गायक, एक मृदंगम जिसे ड्रम कहते हैं, मृदंगम वादक, एक बांसुरी वादक या वायलिन वादक या वीणा वादक शामिल है। समूह में एक नटुवनार या नृत्य संवाहक भी शामिल है, जो छोटे कांस्य झांझ की एक जोड़ी बजाते हुए नृत्य के शब्दांश का पाठ करता है। अगला प्रश्न है, भारत का पहला पारंपरिक नृत्य कौन सा है जिसे थिएटर कला के रूप में नया रूप दिया गया है और जिसे देश विदेश दोनों जगह जीवंत रूप से प्रदर्शित किया गया है? ऑप्शन इस प्रकार है: A Manipuri, B Kuchipudi, C Kathakali, D Bharatanatyam. सही उत्तर भरतनाट्यम है। इसकी डिटेल्स पिछले प्रश्न में पढ़ चुके हैं। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। निम्न में से कौन सा शास्त्रीय नृत्य शैली है? इसके ऑप्शन है मणिपुरी, मयूरभंज का चौ, भांगड़ा और चांग। इसका उत्तर होगा ऑप्शन ए मणिपुरी। आगे डिटेल्स देखते हैं। मणिपुरी नृत्य के इतिहास को प्राचीन काल से जोड़ा जा सकता है, जो दर्ज इतिहास के शुरू होने से भी पहले का है। मणिपुर में उत्पन्न होने वाले नृत्य का सबसे प्रारंभिक रूप लाई हराओबा नृत्य है और अन्य सभी प्रकार के नृत्यों का पता लाई हरोबा के नृत्य से लगाया जा सकता है। गुरु बिपिन, जो मणिपुरी नृत्य के शिक्षक, निर्देशक और कोरियोग्राफर थे, को अक्सर मणिपुरी नृत्य का जनक माना जाता है। चौथा प्रश्न, थिल्लाना किसका प्रारूप है? कथक, कुचिपुड़ी, ओडिसी या भरतनाट्यम? इसका उत्तर होगा थिलाना। थिलाना भरतनाट्यम में प्रस्तुति शैलियों में से एक है, जहां कई नर्तक एक साथ प्रदर्शन करते हैं, मजबूत कैनेटिक्स की सीमा की खोज करते हैं।
इस शैली से जुड़े अद्वितीय प्रदर्शन आकर्षण को प्रसारित करने के लिए ताल, समय और सिंक्रनाइजेशन के मामले में अनुकरणीय कौशल की आवश्यकता होती है। अगला प्रश्न, किस नृत्य शैली के लिए यामिनी कृष्णमूर्ति प्रसिद्ध है? इसके ऑप्शंस मणिपुरी, गरबा, भरतनाट्यम, कथक। कुछ इनकी डिटेल्स पढ़ते हैं। यामिनी कृष्णमूर्ति का जन्म 20 दिसंबर 1940 को हुआ था। यामिनी भरतनाट्यम और कुचिपुड़ी नृत्य की भारतीय नर्तकी है। यामिनी कृष्णमूर्ति को सन 2001 में भारत सरकार ने कला क्षेत्र में पद्म भूषण से सम्मानित किया था। ये दिल्ली से हैं। छठा प्रश्न, संजुक्ता पाणिग्रही क्यों प्रसिद्ध है? भरतनाट्यम, कथक, मणिपुरी या ओडिसी के लिए? इसका जवाब होगा ओडिसी नृत्य के लिए। संजुक्ता पाणिग्रही भारत की प्रसिद्ध ओडिसी नृत्यांगना है। उन्हें 1976 में पद्मश्री और संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। उनकी मृत्यु के बाद उनके पति रघुनाथ पाणिग्रही ने उनके नाम पर 1999 में संजुक्ता पाणिग्रही मेमोरियल ट्रस्ट नाम से एक ट्रस्ट का गठन किया, जिसने ओडिसी नृत्य को बढ़ावा दिया। ये प्रश्न फिल इन दी ब्लैंक का है। खाली स्थान ने अपनी पत्नी के साथ, जो खुद एक डांसर है, और उनके बेटे ने उन्नीस सौ तिरानवे में सृजन का निर्माण किया। ब्लैंक में ऑप्शंस में से क्या आ सकता है? देवा प्रसाद दास, रघुनाथ दत्ता, पंकज चरण सिंह या केलुचरण महापात्र। उत्तर होगा डी केलुचरण महापात्र। ओडिसी एक प्रमुख प्राचीन शास्त्रीय नृत्य है जिसकी उत्पत्ति भारतीय राज्य उड़ीसा में हुई थी। केलुचरण महापात्र उड़ीसा से पद्म विभूषण पाने वाले पहले व्यक्ति हैं। ओडिसी के प्रसिद्ध नर्तक है सुजाता महापात्र, केलुचरण महापात्र, रतिकांत महापात्र, गंगाधर प्रधान आदि। नर्तकी नटराज पद्मश्री प्राप्त करने वाली पहली ट्रांस व्यक्ति बनी। ये किस नृत्य से संबंधित नृत्यांगना होगी? ऑप्शन देखिए। भरतनाट्यम नर्तकी, मणिपुरी नर्तकी, कथक नृत्यांगना और ओडिसी नर्तकी। इसका उत्तर भरतनाट्यम नृत्यांगना है। नर्तकी नटराज भारत की एक प्रसिद्ध भरतनाट्यम नृत्यांगना है। उनका जन्म तमिलनाडु में मदुरई के पास एक गांव में हुआ था। उन्हें 2019 में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया। वह भारत में पद्मश्री से सम्मानित होने वाली पहली ट्रांसजेंडर महिला है। नर्तकी नटराज के सम्मान के रूप में तमिलनाडु सरकार ने उनके जीवन और यात्रा को 2018 की 11वीं मानक तमिल पाठ्यपुस्तक में एक पाठ के रूप में शामिल किया। उन्हें 2011 में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। अगला प्रश्न, डॉक्टर सुनंदा नायर को एक कलाकार, शिक्षक और प्रस्तावक के रूप में जाना जाता है। वह किस नृत्य से संबंध रखती है? मोहिनीअट्टम, कथक, कुचिपुड़ी या कथकली? इसका उत्तर है मोहिनीअट्टम। इनके बारे और जानते हैं। डॉक्टर सुनंदा नायर एक मोहिनीअट्टम कलाकार, शिक्षक और प्रस्तावक है। डॉक्टर सुनंदा नायर देश की पहली छात्रा है जिनके पास मुंबई विश्वविद्यालय से संबद्ध नालंदा नृत्य कला महाविद्यालय से मोहिनी अट्टम में मास्टर डिग्री है। उन्होंने अपनी पीएचडी मुंबई विश्वविद्यालय से अपने शोध मोहिनीअट्टम में आंतरिक गीतात्मक नारीवाद पर पूरी की। आखिरी प्रश्न, पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित गोपाल प्रसाद दुबे को निम्नलिखित में से किस नृत्य में उनके योगदान के लिए सम्मानित किया गया था? ऑप्शन है छऊ, पंथी, मोहिनीअट्टम और सत्तारिया। छऊ इसका सही उत्तर है। गोपाल प्रसाद दुबे का जन्म 25 जून उन्नीस सौ सत्तावन को सरायकेला में हुआ। उनको 2005 में पद्मश्री सम्मान मिला था। छऊ के लिए पद्म सम्मान पाने वाले वह दूसरे शख्स थे। गोपाल प्रसाद दुबे ने सरायकेला स्थित राजकीय छऊ नृत्य कला केंद्र में 1974 से 1988 तक प्रशिक्षण दिया।